नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 8 नवंबर शुक्रवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। मोदी बोले, महाविकास अघाड़ी में न पहिए न ब्रेक, ड्राइविंग सीट पर बैठने के लिए झगड़ा हो रहा, चारों तरफ से हॉर्न बज रहे। विधानसभा उपचुनाव गहलोत, डोटासरा, जूली, पायलट व भंवर जितेंद्र की साख दांव पर। नियमों में बदलाव, आंशिक न्यायालय कार्य दिवस से जाना जाएगा। 370 बहाली प्रस्ताव पर जम्मू कश्मीर विधानसभा में हंगामा। राजस्थान हाईकोर्ट के आदेश पर लगाई रोक भी हटाई। और अब खबरें विस्तार से सुनिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार की शुरुआत की। प्रधानमंत्री ने धुले में महाविकास अघाड़ी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि महाअघाड़ी की गाड़ी में न पहिए हैं न ब्रेक है, ड्राइवर की सीट पर बैठने के लिए झगड़ा हो रहा है, चारों तरफ से अलग अलग हॉर्न सुनाई दे रहे हैं। पीएम की नासिक में भी जनसभा होगी। पीएम के अलावा अमित शाह की भी राज्य में चार रैलियां हैं। महाराष्ट्र की दो सौ अट्ठासी सीटों पर एक फेज में 20 नवंबर को चुनाव होंगे। रिजल्ट 23 नवंबर को आएगा। भाजपा महायुति गठबंधन के साथ चुनाव लड़ रही है। बीजेपी में 148, शिंदे गुट ने 80, अजित गुट ने तिरपन उम्मीदवार उतारे हैं। राजस्थान में सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव को लेकर रणभेरी बज चुकी है। तेरह नवंबर को चुनाव है, लेकिन इन सात सीटों पर चुनावी गणित धीरे धीरे उलझता जा रहा है। प्रदेश के बड़े नेताओं की साख इन चुनावों में दांव पर है। बात कांग्रेस की करें तो पीसीसी अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा, पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली और कांग्रेस महासचिव सचिन पायलट पर भंवर जितेंद्र सहित कई सांसदों और विधायकों की साख दांव पर लगी हुई है। कांग्रेस के सामने अपनी चारों सीटों को बचाना सबसे बड़ी चुनौती है। सुप्रीम कोर्ट ने गर्मी की लंबी छुट्टियों के नियमों में बड़ा बदलाव कर दिया, जिसके तहत अब इसे आंशिक न्यायालय कार्य दिवस नाम दिया गया है और वहीं अवकाशकालीन जज शब्द को समाप्त कर दिया गया है। अब गर्मी की छुट्टियों के दौरान अदालत कुछ कामकाज जारी रखेगी। ऐसे में अवकाश के दौरान भी जरूरी मामलों के लिए एक या अधिक जज उपलब्ध होंगे। इसके साथ ही नए नियमों की माने तो गर्मी की छुट्टियां हर साल अधिकतम पिचानवे दिन तक होगी। इस बीच हाल ही में 2025 का सुप्रीम कोर्ट कैलेंडर भी जारी किया गया है, जिसमें गर्मी की छुट्टियां 26 मई से शुरू होकर 14 जुलाई तक रहेगी। जम्मू कश्मीर विधानसभा में शुक्रवार को चौथे दिन भी जमकर हंगामा हुआ। अवामी इत्तेहाद पार्टी के विधायक खुर्शीद अहमद शेख ने आज फिर 370 की बहाली से जुड़ा पोस्टर लहराने की कोशिश की। उससे पहले विपक्ष के नेताओं ने उन्हें रोक दिया। विधायकों के बीच धक्का मुक्की होने लगी। इस बीच एक विधायक टेबल पर चढ़ गया। उधर मार्शल खुर्शीद अहमद को घसीटते हुए ले गए। इस दौरान खुर्शीद जमीन पर गिर गए, उन्हें फिर बाहर निकाल दिया गया। मार्शल ने कुछ बीजेपी विधायकों को भी बाहर किया। इसके बाद सभी भाजपा नेता वॉकआउट कर गए। खुर्शीद अहमद बारामूला से सांसद इंजीनियर रशीद के भाई हैं। रशीद को 2016 में जम्मू कश्मीर में आतंकी फंडिंग के आरोप में रक्फ के तहत अरेस्ट किया गया था। 2019 से वो तिहाड़ जेल में बंद हैं। उन्हें विधानसभा चुनाव में कैंपेनिंग के लिए जमानत पर रिहा किया गया था।
कोर्ट ने पूर्व विधायक गिरिराज सिंह मलिंगा को दो सप्ताह में सरेंडर करने का आदेश दिया है। पूर्व विधायक मलिंगा को राजस्थान हाई कोर्ट की ओर से उनकी जमानत रद्द करने के फैसले के बाद दो सप्ताह के अंदर सरेंडर करने का निर्देश दिया है। जस्टिस वी राम सुब्रमण्यन और अरविंद कुमार की बेंच ने मलिंगा के एसएलपी को लंबित रखा और उनके आत्मसमर्पण के चार सप्ताह बाद इस पर आगे की सुनवाई की तारीख तय की। मलिंगा की ओर से सुप्रीम कोर्ट में वरिष्ठ वकील मुकुल रोहतगी ने पैरवी की। वहीं राजस्थान सरकार की ओर से अतिरिक्त महाधिवक्ता शिव मंगल शर्मा ने पैरवी की है। राजस्थान में उत्तर पूर्वी शहरों के बाद पश्चिमी जिलों में भी सर्दी बढ़ने लगी है। जोधपुर के बाद अब जैसलमेर, बीकानेर में भी रात का न्यूनतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस रह गया है। दिन में भी तापमान में गिरावट होने से अधिकांश शहरों में अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस से नीचे दर्ज हो रहे हैं। मौसम विशेषज्ञों के मुताबिक राज्य में अगले चार दिन राजस्थान में मौसम इसी तरह शुष्क बना रहने की संभावना है, जबकि दिन रात के टेम्परेचर में मामूली उतार चढ़ाव होने की संभावना है। राजस्थान हाईकोर्ट ने आजीवन कारावास की सजा भुगत रहे आसाराम की स्वास्थ्य स्थिति को ध्यान में रखते हुए उन्हें अधिकतम 30 दिन तक जोधपुर के भगत की कोठी स्थित एक निजी अस्पताल में भर्ती रहने की अनुमति दी है। न्यायाधीश दिनेश मेहता व न्यायाधीश विनीत कुमार माथुर की खंडपीठ ने आसाराम की ओर से अधिवक्ता आर एस सलूजा ने कहा कि आसाराम की स्वास्थ्य स्थिति लगातार बिगड़ती जा रही है और उन्हें लंबे समय तक अस्पताल में भर्ती रखने की जरूरत है। उन्होंने आग्रह किया कि पहले दिए गए आदेश में संशोधित कर उन्हें आवश्यकता अनुसार अस्पताल में रहने की अनुमति दी जाए। सरकार की ओर से अतिरिक्त महाधिवक्ता दीपक चौधरी ने कहा कि अस्पताल में भर्ती की अवधि अनिश्चित नहीं होनी चाहिए, इसे अधिकतम तीस दिन तक सीमित किया जाए। धौलपुर में आज सुबह राजाखेड़ा से धौलपुर और धौलपुर से राजाखेड़ा की ओर जाने वाली रोडवेज बसों के यात्रियों ने बस स्टैंड पर जमकर हंगामा किया। रोडवेज बसों का टाइम टेबल बिगड़ने पर यात्रियों ने अधिकारियों से बात करने की कोशिश की, लेकिन उन्हें संतोषजनक जवाब नहीं मिला, जिस पर यात्रियों ने बस स्टैंड पर हंगामा खड़ा कर दिया। यात्रियों ने बताया कि पिछले कई दिनों से लगातार धौलपुर से राजाखेड़ा और राजाखेड़ा से धौलपुर आने जाने वाली रोडवेज बसों को रोडवेज प्रबंधन समय पर नहीं चला रहा है। उन्होंने बताया कि पिछले तीन दिन से सुबह आठ बजे राजाखेड़ा से धौलपुर आने वाली बस नहीं आ रही है। राजस्थान में कथा के लिए आए बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने कहा कि धर्म से राजनीति चलती है, न कि राजनीति से धर्म। दुर्भाग्य है कि हमारे नेता धर्म से राजनीतिक रोटियां सेकते हैं। हम किसी पार्टी के सहयोगी नहीं हैं, हमारी पार्टी बजरंग बली है जिसका चिन्ह घोटा है। उन्होंने भीलवाड़ा में मीडिया से कहा कि वे सनातन में हिंदुओं को जगाने में लगे हैं। सनातन बोर्ड का गठन होना चाहिए क्योंकि वक्फ बोर्ड देश भर में जमीनें हड़प रहा है, वक्फ बोर्ड बंद होने चाहिए। राजस्थान में हो रही हर रोज साइबर ठगी के बीच बीकानेर की साइबर पुलिस ने करीब 17 लाख रुपए पीड़ितों के खाते में वापस रिफंड भी करवा दिए हैं। बीकानेर पुलिस की साइबर क्राइम रिस्पांस सेल ने ये कार्रवाई महज एक महीने में की है, जबकि पूरे साल का रिफंड आंकड़ा करोड़ों रुपए तक पहुंच गया है। साइबर थाने के सीआई गोविंद व्यास ने बताया कि सेल ने अक्टूबर में साइबर फाइनेंशियल फ्रॉड के सोलह लाख सत्तर हजार छह सौ तीस रुपए संदिग्ध खातों में रिफंड करवाए हैं। देश भर में बड़ी संख्या में आमजन के साथ विभिन्न तरीकों से साइबर धोखाधड़ी की जा रही है। समय पर सूचना मिलने पर ही साइबर पुलिस संबंधित बैंक खातों को सीज करके उनकी राशि रिफंड करवाने का काम करता है। इसके लिए समय पर सूचना मिलना अत्यावश्यक है।
राजस्थान में जैसलमेर जयपुर जैसलमेर लिनन एक्सप्रेस 10 नवंबर को आवागमन में फुलेरा से जयपुर स्टेशनों के बीच आंशिक रद्द रहेगी। ट्रेन का संचालन फुलेरा से जैसलमेर स्टेशनों के बीच ही रहेगा। जोधपुर डीआरएम पंकज कुमार सिंह ने बताया कि जयपुर मंडल के बोबास, आसलपुर, जोबनेर, हिरनोदा सेक्शन में नॉन इंटरलॉकिंग कार्य कराने के कारण ट्रेनों का संचालन प्रभावित रहेगा। जोधपुर जयपुर रेलवे स्टेशनों के मध्य कुछ ट्रेनें रद्द व परिवर्तित मार्ग से चलेगी। राजस्थान में पूर्ववर्ती गहलोत सरकार के समय नए बने सत्रह जिले और तीन संभागों की समीक्षा के लिए गठित कैबिनेट सब कमेटी इस माह के अंत तक अपनी रिपोर्ट राज्य सरकार को सौंप सकती है। सूत्रों के मुताबिक नए जिलों को लेकर मंथन लगभग पूरा हो चुका है। कमेटी की अब एक और बैठक होगी, जिसमें रिपोर्ट को अंतिम रूप दिया जाएगा। उसके बाद कमेटी रिपोर्ट सरकार को सौंपेगी। प्रदेश में सात विधानसभा सीटों पर हो रहे उपचुनाव के बाद बैठक बुलाई जाएगी। बताया जा रहा है कि कमेटी नए बने सत्रह जिलों में पाँच से ज्यादा कम करने पर मंथन कर रही है। राजस्थान की डिप्टी सीएम दिया कुमारी ने राजा महाराजाओं पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी के आर्टिकल पर तीखी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने दौसा में भाजपा प्रत्याशी जगमोहन मीना के समर्थन में भाजपा महिला मोर्चा के कार्यक्रम में कहा कि राहुल गांधी जातियों को लड़ाकर समाज को बांटने का काम कर रहे हैं, उन्हें इतिहास की जानकारी नहीं है। दिया कुमारी ने कहा कि राजा महाराजाओं पर रिश्वत लेकर अंग्रेजों और ईस्ट इंडिया कंपनी का साथ देने के आरोप लगाने से पहले इतिहास तो पढ़ लिया होता। देश के एकीकरण में रजवाड़ों का बहुत बड़ा योगदान था। राहुल गांधी को इतिहास का अध्ययन करना चाहिए। प्राइवेट स्कूल स्कूल संचालकों, अभिभावकों में खलबली कक्षा दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं की स्कूली पढ़ाई के दौरान कोचिंग स्टूडेंट्स को डमी प्रवेश देकर अभिभावकों से उसके बदले पैसे वसूलने वाले राजस्थान के सैकड़ों निजी school central board of secondary education के रडार पर आ गए हैं। कोटा और सीकर के पाँच निजी स्कूलों की मान्यता रद्द करने के बाद प्रदेश के स्कूल संचालकों और अभिभावकों में खलबली मची हुई है। सीबीएसई ने दिल्ली और राजस्थान में ऐसे स्कूलों का निरीक्षण शुरू कर दिया है। दरअसल दसवीं के बाद स्टूडेंट इंजीनियरिंग और मेडिकल प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए कोचिंग करते हैं। त्योहारी सीजन के बाद सब्जियों के दामों में गिरावट आई है, जिसमें आमजन को राहत मिलने लगी है। सब्जियों का स्वाद और महक बढ़ाने वाला हरा धनिया बाजार में सब्जियों के साथ मुफ्त दिया जा रहा है। अन्य सीजनल सब्जियों की भी आवक होने के कारण दामों में गिरावट की दर्ज हो रही है। जयपुर फल व सब्जी थोक विक्रेता संघ मुहाना मंडी के अध्यक्ष योगेश तंवर ने बताया कि मौसम में बदलाव के साथ अब मौसमी और हरी सब्जियों की पर्याप्त आवक होने से दामों में गिरावट आई है। हरी सब्जियों के साथ मौसमी और अन्य सब्जियों की कीमत 40 प्रतिशत तक कम हो गई है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे बड़ी खबरों के साथ।